परिजए चात्रों, आज हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में सीखेंगे श्रीमान, हेलो एलकेन क्या है? हेलो एलकेन एक रासाइनिक योगिक है, जिसमें एलकेन के एक या अधिक हाइडोजन परमाणूं हेलोजन परमाणूं से प्रतिस्थापित होते हैं और हेलोजन क्या हैं शिरीमान? हेलोजन अभी क्रियाशील अथातू हैं जिसके साथ कर्शक इलेक्ट्रॉन हैं इसलिए क्या कोई भी मुझे बता सकता है कि हेलोएरीन क्या है? हाँ श्रीमान हेलो एरीन अणू है जिसमें हेलो जन अणू कार्बन अणूओं के साथ आबंदित रहते हैं जो एक एरिल वलै का हिस्सा है बहुत अच्छे रोहित इस पार्ट में हम हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन के बारे में और अधिक सीखेंगे उतेशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को वर्गी क्रेथ करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट की नाम पधधी पर चर्चा करना ये एक साबंध की प्रकृती की जानकारी हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन बनाने की विभिन विधियों के बारे में वर्णन करना एलकिल हैलाइट और एरिल हैलाइट के भौतिक गुण धर्मों का वर्णन करना वर्गी करन हेलो एलकेन अथवा एलकिल हेलाइट वे यौकिक हैं जिसका सामाने सूद्र आर एक्स है जहां आर एक एलकिल अथवा प्रतिस्था पिस समू है और एक्स हेलो एरीन अथवा एरिल हेलाइट वे यौकिक हैं जिनमें हेलोजन सीधे एरोमेटिक वले से जुड़ा रहता है उनका सामानि सूत्र ARX है जहां AR, फेनाइल अथवा प्रतिस्थापित फेनाइल है हेलो एलकेन तथा हेलो एरीन को हेलोजन परमाणों की संख्या की अनुसार वर्गी क्रित किया जा सकता है इनको मोनो, डाई, अथवा पॉली हेलोजन योगिकों में वर्गी क्रित किया जा सकता है पॉली हेलोजन योगिकों में ट्राई, टेट्रादी चामिल है वर्गी करण कार्बन पर्माणों के संकरण के आधार पर मोनो हेलो योगिकों का वर्गी करण जैसा की नीचे दिया गया है किया जा सकता है हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP3 संकरित कार्बन अबंदित रहता है अलकिल हेलाइट अथवा हेलो एलकेन Rx इनका समानिसुत्र CNH2N जमा एक X है इन्हें हेलोजन पर्माणों के प्रातमिक, दुईतियक अथवा त्रितियक कारबन अणों से आबंधन के आधार पर पुना प्रातमिक, दुईतियक में वर्गी क्रेत किया गया है एलिलिक हैलाइट ये वे योगिक होते हैं जिनमें हैलूजन परमाणू कार्बन कार्बन दुई का आबंध सी बराबर सी के समीप वर्ती SP3 संकरित कार्बन परमाणू से आबंधित रहता है इन योगिकों में हैलूजन परमाणू एरोमेटिक वले से जुड़े SP3 संकरित कार्बन परमाणू से आबंधित रहता है यानि कि एक बैंजलिक कार्बन के साथ वर्गी करण हेलोजन योगिक जिसमें हेलोजन SP2 संकरित कार्बन वाइनिलिक कार्बन के साथ आबंदित होता है वाइनिलिक हेलाइट इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणू कार्बन कार्बन दूइकाबंद C बराबर्सी के SP2 संकरित कार्बन परमाणू से जुड़ा रहता है यानि एक वाइनिलिक कार्बन के साथ एरिल हेलाइड इन हेलाइडों में हेलोजन परमाणूं एरोमेटिक वले के कार्बन परमाणूं से तीधे आबंधित रहता है। उधारण हेलोबेंजीन नाम पद्धती एलकिल हेलाइडों के समाने नाम की व्युदपत्ती के लिए एलकिल समों का नाम लिखने के पश्चाद हेलाइड का नाम लिखा जाता है। हेलो एरीन को IUPAC में एरिल हेलाइड कहा जाता है। समानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में भी यही कहा जाता है। डाइड हेलो जन योगिकों के लिए समानने अथवा ट्राइवियल पद्धती में O-M-P- का प्रियोग उपसर्ग के रूप में किया जाता है। लेकिन IUPAC पद्धती में 1,2,1,3,1,4 संख्याओं का प्रियोग किया जाता है। नाम पद्धती डाइड हेलो योगिक जिन में एकी ही प्रकार के हेलोजन परमाणू होते हैं, इनको जेमिनल हैलाइट तथा विसनल हैलाइट में वर्की क्रित किया जाता है। जब दो समान हालूजन परमाणूँ समान कारबन से जोड़े जाते हैं, तब उनको जेमिनल डाइ हायलाइट कहते हैं. सामाने नामकरण पद्धती में एलकलीडीन हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है और IUPAC नाम पद्धती में उनको डाई हैलो एलकेन के रूप में नामित किया जाता है जब दो हैलो जन परमाणू नस्दी की कारबन परमाणू से जुड़े होते हैं तो उनको विसिनल डाई हैलाइट नामित किया जाता है उनको सामाने नामकरण पद्धती में एलकलीन डाई हैलाइट के रूप में नामित किया जाता है और उनको IUPAC पद्धती में डाई हैलो ए प्रक्रिती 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 अथ्वा ताप की उपस्तिती में हैलोजेन के एक एलकिन के साथ अभिक्रिया एलकिल हैलाइट अथ्वा हैलो एलकिन को बनाने का काम करती है। इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्था पंद्वारा एरिल हैलाइट को लूइस अम्ल उद्प्रेरक की उपस्तिती में जैसे की आइरन अथ्वा आइरन तीन एरीन के हैलोजन इलेक्ट्रोन रागी प्रतिस्था पंद्वारा बनाया जा सकता है। बनाने की विधियां सैंड मायर अभिक्रिया जब जलिये खनीज अमल में घुली एरोमोटिक एमीन को सोडियम नाइट्रीट के साथ अभिक्रित किया जाता है तब टाइजूनियम लवन बनते हैं सैंड मायर अभिक्रिया द्वारा बने घुल को क्यूपरस क्लोराइट अथवा क्यूपरस ब्रोमाइट से मिश्रित किया जाता है तब वो डाइजूनियम समुह को C-L अथवा B-R द्वारा प्रतिस्थापित करता है यदि हम डाइसोनियम समुह को यूपरस हैलाइट की बजाए आयोटीन द्वारा प्रतिस्थापित करें तब हमें पोटेशियम आयोटाइट का उप्योग करते हैं बनानी की विधिया एल किनों से हाइडोजन हैलाइट के संयोजन द्वारा हाइडोजन हैलाइट से अभिक्रिया करने पर एल कीन संगत एल किल हैलाइट में परिवर्तित हो जाते हैं हाइलोजन संयोजन TCL4 में घुली ब्रोमीन के एल कीन में टालने से परिरामसरूप सन्निथी यानि विस डाइब्रोमाइट प्राप्त होता है बनाने की विधिया हाइलोजन विनिमाए एल किल क्लोराइट ब्रोमाइट को चुशको ऐसी टोन की उपस्तिती में अभिक्रिया कराने से एल किल आयोडाइडों को बनाया जा सकता है इस अभिक्रिया को पिंक क्लेस्टाइन अभिक्रिया भी कहा जाता है एल्किल फ्लोराइट को स्वार्ट्स अभिक्रियात्वारा बनाया जा सकता है, जिसमें एल्किल क्लोराइट ब्रोमाइट को धातू फ्लोराइट की उपस्तिती में गर्म किया जाता है भौतिक गुण धर्म शुद्ध अवस्था में एल्किल हैलाइट रंगिहीन होते हैं, परंतू प्रोमाइट तथा विशेशकर आयोडाइट प्रकाश के संपर्क में आने पर रंगीन हो जाते हैं गलनांक एवं कौतनांक ध्रूविये प्रकृती और संगत कार्बनी खैलोजन योगिकों के हाइड्रो कार्बन की तुल्ला में उच्च आणवीक द्रवेमान के कारण कार्बनी खैलोजन योगिकों में अंत्रा आणवीक आकरशन बल दूई ध्रूव दूई ध्रूव तथा वांटर वाज प्रभल होते हैं, जिसके कारण खुलोराइडों, ब्रोमाइडों तथा आयोडाइडों के कौतनांग समतुले दरवेमान वाले हाइडोकारबनों के कौतनांगों की अपेक्षा अधिक होते हैं। एलकिल समू के लिए जैसे आर, एलकिल हैलाइडों के कौतनांग के घटने का क्रम इस प्रकार है। आर आई का उच्चतम कौतनांग होता है। आर पी आर, आर सी एल और आर एफ का कौतनांग क्रम शा घटता जाता है। समाव यवी एलकिल हैलाइडों के लिए गलनांग कि शाखन के साथ खटता है। ये सलिए है क्यूंकि प्रिस्टिक शित्र को शाकन श्रंकला घटाती है। और परिडामता अंत्रा अनुक आकरशन बलों को भी घटाती है। समाव्यवी डाई हेलो बेंजीन के कौधनांग लगभग समान होते हैं समाव्यवी डाई हेलो बेंजीन का गलनांग पूरी तरह भिन है पेरा समावयवी का गलनांग मोटे तौर पर आर्थो तथा मेटा समावयवी की तुल्ल में सुतर से सौट डिग्री उचे तर रहता है। पैरा समाव्यवी का उचिकल नांग समित सनचना के कारण है, जो इसको क्रिस्टल लेटिस यानी जालक के लिए अच्छी तरह फिट बनाता है. घनत्व एलकिल क्लोराइड समानता पानी से हलके होते हैं, जबकि रोमाइड और आयोडाइड भारी होते हैं. उनके घनत्व आर आई पड़ा है, आर्बी आर पड़ा है आर सी एल से जो ग्रम में है. फिर भी पॉली क्लोराइड पानी से भारी होता है. घुलन शील्टा हेलो जन एलकेन पानी में अल्प विले है हेलो जन एलकेन को पानी में घोलने के लिए हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंध को तोड़ने के लिए उर्जा की आविशकता होती है जब हेलो एलकेन अड़ों और पानी अड़ों के बीच आबंध बनते हैं, तब बहुत कम उर्जा मुग्द होती है, जिसके कारण से हेलो एलकेन पानी में अल्प विलाई होते हैं हेलो एलकेन कारणिक विलाईकों में घुलनशील होते हैं, जैसे की एथर एलकोहॉल और बेंजीन, क्यूंकि इन में मुग्द हुई तथा आवश्यक उर्जा बराबर होती है क्या आप जानते हैं, हेलो एलकेन का प्रयोग लौधीमा करने, अगनी शामकी अंद्रों, रेफरेजरेटर्स, प्रणोधकों, विलाईकों और दवाईयों में किया जाता है बहुत से हेलो कारबन घातक प्रदूशन कारक और विशाक्त होते हैं उधारण, क्लोरो फल्योरो कारबन, सारे अंटाक्टिका में, ओजोन परत के अवक्षय में अग्रणी है सारांश आईए, हमने जो कुछ सीखा है, उसे संक्षेप में दोहराएं हेलो एलकेन वे योगिक हैं, जिनका प्रतीक आर एक्स है, जहां आर एक एलकिल अथवा प्रतिस्थापित एलकिल समू है, और एक्स हेलोजन एफसी एल बी आर आई है हेलो एलकेन वे योगिक हैं, जिनमें हेलोजन सीधे एक एरोमेटिक वलाई के साथ लगा रहता है सामाने नाम पद्धती में एल्किल हैलाइट को हैलूजन से लगे एल्किल समुह के नाम और हैलाइट का नाम जोड़ कर नाम आंकित करते हैं IU-PAC नाम पद्धती की पद्धती में एलकिल हैलाइट को हेलूजन प्रतिस्थापित हाइड्रोकारबन के रूप में नामित किया जाता है. एलकिल हैलाइट को एलकोहॉल, हाइड्रोकारबन और हैलूजन विनमेद्वारा बनाया जा सकता है. क्लूराइड, ब्रोमाइड और आयोडाइडों का कौतनांग लगभग समान आणविक द्रविमान के हाइड्रोकारबन से उच्च होता है. समाव यवी डाई हैलोपेंजीन के कौतनांग लगभग समान होते हैं. समाव यवी डाई हेलो पेंजीन के गलनांग सर्व प्रकार से भिन होते हैं हेलो जन एलकेन पानी में अल्प विले होते हैं